Once again, good evening to all of you. Very good evening everyone. और आज डेट है फिफ्थ ऑफ फरवरी। आज हम लास्ट चैप्टर करेंगे आपके अकाउंट्स का। अगर हमारे पास टी एस ग्रेवाल सर की बुक है तो उसके अंदर चैप्टर नंबर है ट्वेंटी वन, लास्ट चैप्टर है ट्वेंटी वन। अगर आपके पास ये वाला लेटेस्ट एडिशन दिया हुआ है ट्वेंटी ट्वेंटी वन का, तो इसका लास्ट चैप्टर है। प्रैक्टिकल जो है वो लास्ट चैप्टर है, चैप्टर ट्वेंटी वन। चैप्टर का नाम क्या है पहले लिख लेते हैं। चैप्टर का नाम है अकाउंटिंग फॉर Incomplete records. बहुत ही आसान चैप्टर है अकाउंटिंग फॉर Incomplete records. सबसे ज्यादा टेक्निकल फाइनल अकाउंट्स था ये चैप्टर, बहुत इजी है आपके लिए। और ऐसा ही इसके बाद वाला चैप्टर है कंप्यूटराइज अकाउंटिंग। तो जल्दी जल्दी जरा समझते हैं अकाउंटिंग फॉर Incomplete records. ये क्या मतलब है Incomplete records का। मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं, शायद आप में से कुछ बच्चों ने सुना भी हो। कई बार कुछ बिजनेसेस के अंदर इनकम टैक्स की रेड पड़ जाती है। बेटा जहां पे बिल्कुल ब्लैक मनी ज्यादा मिलती है वहां पे इनकम टैक्स अपनी रेड कर देता है, इनकम टैक्स का छापा पड़ जाता है। इनकम टैक्स जब रेड करता है तो वहां पे जो भी बुक्स मिलती हैं, बुक्स का मतलब है books of accounts, it means जैसे आप बनाते हैं journal, cash book, subsidiary books, जो भी बुक्स वहां मिलती हैं उन सबको, उन सारी बुक्स को गवर्नमेंट इनकम टैक्स क्या कर लेती है, सीज कर लेती है। सीज का मतलब होता है अपने पास रख लेती है, जब्त कर लेती है। तो अगर बुक्स ऑफ अकाउंट्स गवर्नमेंट अपने पास ले गई, सीज कर गई, तो हम अब अकाउंट्स कैसे बनाएंगे, क्योंकि कुछ बुक्स तो गवर्नमेंट अपने साथ ही ले गई, तो उसे कहते हैं Incomplete records. और उसके अगर रिकॉर्ड्स हमारे पास इनकम्प्लीट है फिर भी हम अकाउंटिंग कर सकते हैं उसकी। तो आपको ये सिखाना पड़ता है हमें कि अगर हमारे पास कुछ बुक्स गवर्नमेंट ले जाती है या चोरी हो जाती है, कोई और भी रीजन हो सकता है, लॉस बाय थेफ्ट, आपके यहाँ पे चोरी हो गया, कुछ सामान चोर उठा के ले गए, तो आपके पास इनकम्प्लीट है records, फिर भी हम अकाउंटिंग कैसे करेंगे ये हमें सीखना है। दूसरी बात, अब इस अकाउंटिंग के लिए आपको सिर्फ, मैं आपको यहाँ पे बताता हूं, अगर हम बात करते हैं अकाउंटिंग सिस्टम की, अकाउंटिंग सिस्टम दो तरह का सिस्टम होता है। एक होता है जो अभी तक आप मेरे साथ पढ़ते आ रहे हो, डबल एंट्री सिस्टम, और दूसरा होता है जो हम आज पढ़ेंगे उसको कहते हैं Single Entry सिस्टम। नाम से पता चल रहा है सिंगल एंट्री, इसका मतलब सिर्फ एक अफेक्ट पे आपको ध्यान देना है। डबल एंट्री आप मेरे से आज तक पढ़ते आ रहे हो और हम उसका डबल इफेक्ट डालते थे, यहाँ सिंगल इफेक्ट डालेंगे, सिर्फ एक इफेक्ट, खत्म, सिंगल एंट्री। तो ये आपने सीखना है। और सिंगल एंट्री कब एप्लीकेबल होती है? When records are incomplete. तो हम अकाउंटिंग कैसे करते हैं? हम अकाउंटिंग करते हैं, यहां से हम अकाउंटिंग करते हैं by using single entry system. अब सर सिंगल एंट्री और डबल एंट्री में थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस बताता हूं। जैसे यहां पर अगर आपको याद हो, मैं छोटा छोटा सा, चलो एक हाँ यहां लिखता हूं, तीन अकाउंट्स थे हमारे, रियल, नॉमिनल, पर्सनल। तीन अकाउंट्स थे जब हमने अकाउंट स्टार्ट किया था, रियल, नॉमिनल, पर्सनल, तीनों अकाउंट्स को यहाँ रिकॉर्ड किया जाता था। बट यहाँ पर, यहाँ पे सिर्फ पर्सनल अकाउंट्स रिकॉर्ड होते हैं, सिर्फ पर्सनल अकाउंट्स और, और कैश बुक रिकॉर्ड होती है। बस दो ही चीजें बनाई जाती हैं, ज्यादा नहीं। अगर आप बच्चों को याद हो पर्सनल अकाउंट में क्या-क्या चीजें आती थी, याद है किसी को? पर्सनल अकाउंट में हमारी सारी की सारी लायबिलिटीज आ जाती थी, और पता ही क्या-क्या आ जाती थी? कैपिटल आ जाता था। Very good, liabilities, capital, debtors भी आ जाते थे, डेटर्स क्योंकि वो पर्सनल होते हैं, डेटर आ जाते थे। बैंक आ जाता था, बैंक भी क्या होता था, हमारा पर्सनल अकाउंट होता था। तो यहाँ पे सिर्फ दो अकाउंट बनते हैं, पर्सनल अकाउंट्स और कैश बुक। ये सिंगल एंट्री होता है। और देखते हैं ये वाला जो सिस्टम होता है डबल एंट्री, यहाँ पे आप पहले बनाते थे ट्रेडिंग अकाउंट, ट्रेडिंग के बाद बनाते थे P and L, profit and loss, और उसके बाद बनाते थे बैलेंस शीट। ये चीजें बनाते थे। यहाँ पे आपके पास रिकॉर्ड्स ही इनकम्प्लीट हैं, तो आप ट्रेडिंग पी एंड एल नहीं बना सकते। अब बैलेंस शीट एग्जैक्ट नहीं बन सकती क्योंकि लायबिलिटीज और कैपिटल है आपके पास, बैलेंस शीट एग्जैक्ट नहीं बन पाती, इसलिए यहाँ पे हम एक स्टेटमेंट बनाते हैं, उसका नाम होता है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। तो ये अब आपने मेरे से सीखना है कि सर ये क्या चीज आ गई, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। होती बैलेंस शीट ही है ये बेटा, होती बैलेंस शीट की तरह है, बस नाम क्या आएगा, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। तो सर इस केस में अगर पी एंड एल नहीं बनाएंगे तो प्रॉफिट कैसे निकलेगा? हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इसलिए बनाते थे टू फाइंड आउट प्रॉफिट और लॉस। ये मुझे आपको सिखाना है, यही तो एक आर्ट है। पी एंड एल नहीं बनाएंगे फिर भी प्रॉफिट एंड लॉस मैं आपको निकालना सिखा दूंगा। तो ये एक बेसिक स्टार्ट कर दिया दोस्तों। ये दोनों चैप्टर बहुत आसान है, चैप्टर 21 Incomplete records और उसके बाद जो चैप्टर है कंप्यूटराइज अकाउंटिंग वाला, मैं यहाँ लिख देता हूँ कंप्यूटराइज अकाउंटिंग CA। ये भी चैप्टर थ्योरेटिकल है, बहुत आसान चैप्टर्स हैं। मैंने आज आपको कंप्यूटराइज अकाउंटिंग की वीडियोस भेजी थी, छोटी छोटी सी वीडियोस हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट की वीडियोस हैं, इनको देख लेना, थ्योरेटिकल है। आठ नंबर में आना है कंप्यूटराइज अकाउंटिंग, एट मार्क्स तो पक्के करें बिकॉज थ्योरी है, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन। और Incomplete records मैं आपको आज करा देता हूं, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं बट आपने कभी ध्यान नहीं दिया, आज आपको याद दिलाता हूं। पहले ये बताइए, is it clear to all of you जितना मैंने बताया, क्या ये बात आप सबको समझ आई है? फटाफट बताओ यस और नो। इस चैप्टर की वेटेज कितनी है? इस चैप्टर की फाइव से लेके सिक्स मार्क्स की वेटेज होगी। इस चैप्टर की वेटेज भी पांच से लेके छह है और कंप्यूटराइज की आठ। बेटा बहुत सिंपल है ये, ये आप पहले ही कर चुके हो, देखना आज की क्लास में खत्म हो जाएगा, आज ही की क्लास में खत्म, आपका इलेवेंथ का सिलेबस खत्म। बस फिर हम एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, रिवीजन, ये सारे काम करना स्टार्ट करेंगे। चलिए एक बार देख लेते हैं कितने स्टूडेंट्स ने, ऑलमोस्ट स्टूडेंट्स ने ज्वाइन कर लिया है। अभी मेरे साथ कौन कौन है? आकांक्षा, हातिम, करिश्मा, कसक, कशिश, कशिश सचदेवा, नकुल, सकीना, सिया, सृष्टि।
चलिए ये सब अब फटाफट चलते हैं इसके साथ। पहली बात, बिकॉज ऑफ कोविड, बेटा बिकॉज ऑफ कोविड CBSE ने कुछ पोर्शन डिलीट कर दिया है आप सबके स्कूल्स के अंदर। तो CBSE ने डिलीट करा है कन्वर्जन मेथड, ये CBSE ने डिलीट कर दिया है। और फाइनल अकाउंट्स, जैसे फाइनल अकाउंट्स आप यहाँ बनाते थे trading P and L balance sheet, ये दोनों चीजें CBSE ने डिलीट कर दिया है। अगर मैं बुक की बात करूं, जिन बच्चों के पास ग्रेवाल सर की बुक है, अगर मैं इसकी बात करूं, इस बुक के अंदर जरा एक बार चलते हैं चैप्टर नंबर 21 पे। चैप्टर नंबर 21 में ये देखो आप, काम कितना आसान हो गया। यहां से आपको ये क्वेश्चंस हमारे यहां से स्टार्ट हैं, पेज नंबर 21.37। पहला टॉपिक है ascertainment of profit and loss. Profit and loss निकालना है आपको, कैसे निकालना है? स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, अभी बताया था मैंने अफेयर्स का मतलब बैलेंस शीट। बैलेंस शीट से बस ये टॉपिक पढ़ना है, 1 से लेके 17 क्वेश्चन है। उसके बाद conversion method, missing amount deleted by CBSE, conversion method delete कर दिया, यानी 18 के बाद आपको क्वेश्चंस नहीं करने। कब तक नहीं करने, और आगे चलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है preparation of trading P and L balance sheet, ये भी CBSE ने डिलीट कर दिया है और आपके स्कूल्स में भी नहीं होगा। तो ये भी सर सारा खत्म, लो सर चैप्टर ही खत्म हो गया। नेक्स्ट चैप्टर आ गया कंप्यूटर्स इन अकाउंटिंग, 8 मार्क्स का चैप्टर है ये जी, खत्म। कल संडे संडे में सब कुछ खत्म हो जाएगा, सिर्फ 17 क्वेश्चन करने हैं और इतने आसान क्वेश्चन हैं। अभी 2 मिनट में चैप्टर खत्म करते हैं। आओ जरा, मैंने आपको बहुत स्टार्टिंग में ये वाले क्वेश्चंस करा दिए थे जब हमने 11th class स्टार्ट करी थी। अभी तो बस रिवाइज करा देता हूं मैं आपको इसके अंदर क्या था। याद करो एक फॉर्मूला, पहला फॉर्मूला कैपिटल। अभी आप खुद ही मुझे बताना स्टार्ट कर दोगे। ओपनिंग कैपिटल मान लेते हैं, ओपनिंग कैपिटल मैंने जब बिजनेस में 1 लाख रुपए लगाए, जब मैंने बिजनेस स्टार्ट करी थी, ओपनिंग कैपिटल।
फिर एडिशनल कैपिटल, आप जल्दी से बताओ एडिशनल कैपिटल प्लस होगा या माइनस, सोच के बताओ। एक लाख रुपए हमने स्टार्टिंग में लगाए थे, एडिशनल कैपिटल क्या होना चाहिए? एडिशनल कैपिटल प्लस होना चाहिए। तीन लाख रुपए मैंने और लगा दिए, एडिशनल कैपिटल प्लस। अब बताओ ड्राइंग्स क्या होनी चाहिए? ड्राइंग्स, कुछ पैसा मैं अपने घर ले गया, आपको क्या लगता है ड्राइंग्स क्या होनी चाहिए? ड्राइंग्स होनी चाहिए माइनस। मान लेते हैं सेवेंटी थाउजेंड हम अपने घर ले गए, सेवेंटी थाउजेंड हम अपने घर ले गए, वेरी गुड। फाइनली बताओ लास्ट में जो बचता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं क्लोजिंग कैपिटल। क्या बोलते हैं? क्लोजिंग। जल्दी से बताओ क्लोजिंग कैपिटल कितनी होगी, फटाफट बताओ। एक लाख प्लस तीन लाख, चार लाख माइनस सत्तर हजार, क्लोजिंग कितनी होगी जल्दी से बताओ। बच्चे कह रहे हैं सर क्लोजिंग होगी तीन लाख तीस हजार। बेटा क्लोजिंग होगी तीन लाख तीस हजार, बट मैंने कितनी लिख दी? मैंने लिख दी तीन लाख चालीस हजार। सर ये दस हजार का क्या है? बेटा मैं नहीं बताऊंगा, आप ही बताओगे। सोचो, हमारी कैपिटल आ रही थी तीन लाख तीस हजार, क्वेश्चन में दी है तीन चालीस, ये दस का क्या होगा जल्दी से बताओ, फटाफट बताओ ये दस का क्या होगा। वेरी गुड, हो गया चैप्टर खत्म, बस यही निकालना था। बेटा ये दस हजार का क्या होगा? प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट हमेशा प्लस होता है, तो ये क्या है? ये आपका प्रॉफिट है। इस तरह से आपको निकालनी है। अगर सर कुछ कम होता तो लॉस होता, इसी को कहते हैं Incomplete records. प्रॉफिट और लॉस ढूंढना था, आपने ढूंढ लिया। अब कैसे, मैं आपको बताता हूं क्लोजिंग कैपिटल हम कैसे निकालेंगे। आप क्या करोगे, आप उसके लिए बनाओगे एक बैलेंस शीट, और बैलेंस शीट को क्या बोलते हैं? Statement of affairs. ये इसको मैं लिख देता हूं आपकी नॉलेज के लिए। ये बैलेंस शीट है, ये कौन सी बैलेंस शीट है? ये बनाओगे आप क्लोजिंग में, आखिरी में। ये लो बन गई बैलेंस शीट। ऐसे ही तो बनाते थे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। इधर आती थी असेट्स, इधर आती थी लायबिलिटीज, और जो लास्ट में बचती थी वो आती थी कैपिटल। तो क्लोजिंग कैपिटल यहां से निकलेगी।
क्लोजिंग कैपिटल यहाँ से निकलेगी। आपको असेट्स दी होंगी, मान लेते हैं असेट्स हैं सौ रुपए, लाइबिलिटी है अस्सी रुपए, तो बताओ क्लोजिंग कितनी निकली? क्लोजिंग निकली ट्वेंटी रुपीज। ये आ गई क्लोजिंग। यानी सर ये वाली फिगर, ये फिगर कैसे निकलेगी? स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स से। अब मेरे से स्टूडेंट ने पूछा सर ओपनिंग कहाँ से मिलेगी? ओपनिंग तो बेटा ओपनिंग के लिए आपको दोबारा से बनानी पड़ेगी statement of affairs. It means sir दो दो बार बैलेंस शीट बनानी पड़ेगी, तो आंसर इज यस। बट ये बैलेंस शीट कौन सी होगी? ओपनिंग। ये देखो सेम कहानी, असेट लायबिलिटीज और यहाँ से भी क्या आ जाएगी? कैपिटल। मान लेते हैं ओपनिंग में असेट्स थी सेवेंटी, लायबिलिटी थी सिक्सटी, तो बताओ कैपिटल कितनी बची? कैपिटल बची टेन थाउजेंड। तो ये कौन सी कैपिटल आ गई? ये आ गई ओपनिंग। दो दो बार स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाना है, एक बार ओपनिंग बनाना है, एक बार क्लोजिंग बनाना है। जो भी डिफरेंस आएगा, यहाँ पे जो डिफरेंस आएगा वो क्लोजिंग कैपिटल है, यहाँ जो डिफरेंस आएगा वो ओपनिंग कैपिटल है। दो चीजें मिल गई, बाकी की जो चीजें बच गई एडिशनल ड्राइंग्स, ये सब आपको मिलेंगी एडजस्टमेंट के अंदर। बस सारी चीजें मिल गई, प्रॉफिट और लॉस आ जाएगा। आइए जरा क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन करता हूं तो अगर किसी को डाउट होगा तो वो भी क्लियर हो जाएगा। बस यही करना था पूरे चैप्टर में। आओ जरा एक क्वेश्चन करते हैं बेटा फटाफट। अगर बुक है आप सबके पास तो बुक ओपन कर लो। और मैंने आपको ये सारी चीजें स्टार्टिंग में करा दी थी, मैंने उस दिन बोला था आपको कि हम इस तरह से पढ़ रहे हैं जिससे आपके सारे चैप्टर्स कवर हो जाएंगे, और आज वो ऐतिहासिक दिन आ गया। लो आओ हम एक एक करके क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। बेटा पुराना जो इतना टाइम लगाया था आज उसका यूज करने का वक्त आ चुका है। Mayank does not keep proper records. बेटा सबके पास बुक होगी तो इसी से आप देख लो। मैं चलो थोड़ा सा फॉन्ट साइज और इंक्रीज कर देता हूं। ये देखिए question number two, T S Grewal sir की बुक का question number two. Mayank does not Keep proper records of the business, यानी उसने प्रॉपर records नहीं रखे, इसका मतलब Incomplete records हैं। He gives you the following information. पहला है opening capital, closing capital, drawings, capital added during the year मतलब एडिशनल कैपिटल। कह रहे हैं प्रॉफिट और लॉस बताओ। इतना आसान क्वेश्चन पूछ रहे हैं ये, बस इतनी सी बात करनी थी। आ जाओ जरा मेरे साथ question number two. Question number two, simple सा फॉर्मूला लगाते हैं, opening capital plus additional capital minus drawings. Drawings के बाद जो आ गया लास्ट में वो क्या आ गया, क्लोजिंग कैपिटल। बस ओपनिंग दे रखी थी आपको एक लाख रुपए, लॉजिकली चलना, एक लाख रुपए। क्लोजिंग दे रखी है एक लाख पच्चीस हजार। ड्राइंग्स दे रखी हैं आपको थर्टी थाउजेंड, ये लो मैंने ये ड्राइंग्स लिख दी thirty thousand. Capital, additional capital दे रखी है थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ये दे रखी है एडिशनल कैपिटल। पहले चलते हैं लॉजिक पर। आपके अकॉर्डिंग दोस्तों ध्यान से, आपके अकॉर्डिंग कितनी कैपिटल होनी चाहिए सोच के बताओ। हमारे अकॉर्डिंग होनी चाहिए एक लाख सात हजार पांच सौ। हमारे अकॉर्डिंग होनी चाहिए एक लाख सात हजार पांच सौ। और आ कितनी रही है, आ रही है एक लाख पच्चीस हजार। ये कैसे बढ़ गई सोचो आप, ये क्यों इंक्रीज हुई होगी? Because of profit. Capital क्यों बढ़ जाती है? प्रॉफिट। Very good. तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बताओ कितना प्रॉफिट होगा इनके बीच में, कितना प्रॉफिट होगा? ढाई हजार, तो ये हो गया दस हजार, सत्रह हजार पांच सौ। बस अगर आप चाहो तो आप फॉर्मूला रट सकते हो। वेरी गुड नकुल, अगर आप चाहो तो फॉर्मूला रट सकते हो, अगर आप चाहो तो लॉजिक भी आपको समझ आना चाहिए। कैपिटल इतनी होनी चाहिए थी एज पर लॉजिक, बट ये बढ़ कैसे गई? ये बढ़ने का रीजन ही होता है कि आपने क्या कमाया है, प्रॉफिट। और अगर ये कम होती तो आपने क्या कमाया होता, लॉस। खत्म, बस यही निकालना था। आंसर चेक कर लें। एक और क्वेश्चन कराता हूं मैं आपको, फिर आपके डाउट्स लूंगा। बेटा ये सारे क्वेश्चन बड़े आसान आसान से हैं, थोड़ा सा मुश्किल करते हैं।
आओ जरा थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, श्रुति वाला। Shruti maintains her books for incomplete records. Shruti के हम अकाउंट्स बना रहे हैं, दो डेट हैं, एक है फर्स्ट अप्रैल 2015 और एक डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च 2016। दो डेट्स हैं। असेट्स दे रखी हैं, cash, bills receivable, debtor, stock, investment, furniture और लाइबिलिटी में दे रखे हैं क्रेडिटर, और नीचे कुछ इंग्लिश में बोल रहे हैं पता नहीं। ये क्वेश्चन के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं, आओ जरा करते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 9। बेटा पहले हम क्या करते हैं, चैप्टर तो ऐसे बातों बातों में खत्म हो जाएगा, पहले मैं आपको अनम्यूट करता हूं आपके डाउट्स के लिए। क्वेश्चन 9 में आपके साथ डिस्कस कर रहा था और क्वेश्चन 9 की चीजें हम यहाँ पे क्लियरली आपके साथ डिस्कस करते हैं। इस क्वेश्चन के साथ आपके और भी पॉइंट क्लियर हो जाएंगे। क्वेश्चन 9 में यहाँ लिखा था फर्स्ट अप्रैल 2015 और यहाँ लिखा है थर्टी फर्स्ट मार्च 2016। ये हमारा चल रहा था। ओके, it means sir ये है ओपनिंग और ये है क्लोजिंग। निधि एक बार समीक्षा को भी मैसेज कर दो, वो भी प्रेजेंट नहीं है आज की क्लास में। ओपनिंग और क्लोजिंग का आपको डेटा दिया हुआ है, आपने क्या करना है, ओपनिंग की बनानी है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। इसका मतलब ओपनिंग की बैलेंस शीट बनानी है आपको। स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स का सिंपल मीनिंग है ओपनिंग बैलेंस शीट। और ऐसे ही क्लोजिंग में भी आपको क्या बनानी है, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। तो मैंने यहाँ पे क्लोजिंग में भी बना दी। आप याद रखना कि हम ये स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स क्यों बना रहे हैं। Opening, opening state of affairs से निकलेगी ओपनिंग कैपिटल और क्लोजिंग से निकलेगी क्लोजिंग कैपिटल। बस फिर हम देखेंगे डिफरेंस। चलिए बेटा, आप मैं मान के चल रहा हूं आप सबके पास बुक है, मेरे साथ साथ जरा वैल्यूज देखते हैं, बस वैल्यूज डालनी है। इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं जी। मुझे बताइए कैश, कैश एक असेट है, कैश कितनी थी? ओपनिंग में है 1200 और क्लोजिंग में है 1600। स्पेस कम है इसलिए मैं सीधा अमाउंट लिख रहा हूं।
Bills receivable B R, bills receivable opening में है ही नहीं, क्लोजिंग में है 2400, ये भी हमारी असेट हो गई। डेटर्स, डेटर्स दिए हुए हैं 16,800 और यहाँ दे रखे हैं 27,200, सिर्फ कॉपी करना है। स्टॉक, स्टॉक दे रखा है 0 और यहाँ दे रखा है 8,000। फर्नीचर, फर्नीचर, फर्नीचर दे रखा है 7,500। बेटा जिनके पास डीके गोयल सर की बुक है वो ऐसे ही मैं बोल रहा हूँ, क्वेश्चन को समझे मेरे साथ साथ। हाँ कुछ गलत हो गया है, अच्छा इस, हाँ कुछ गलत हो गया, बच्चे कह रहे हैं कि सर गलत कर दिया आपने कुछ। इन्वेस्टमेंट, हाँ मैं भूल गया कुछ। कैश, बीआर, डेटर ठीक है, स्टॉक, इन्वेस्टमेंट, हाँ स्टॉक तो इन स्टॉक इतना था, अच्छा ये स्टॉक नहीं था, ये इन्वेस्टमेंट है। बेटा एक लिखने में मिस्टेक हो गई, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जरा, अभी आपको समझाता हूँ। 22,400 और ये है 24,400। गलती क्या हो गई है, ये क्रॉस में है, यानी सर इन्वेस्टमेंट है 0 और स्टॉक है 22,400, ये मिस्टेक हो गई है। इसका मतलब ये जो 8,000 है ये इन्वेस्टमेंट है और ये जो 24,000 है ये स्टॉक है। चलिए और बताइए, फर्नीचर इन्वेस्टमेंट खत्म। यहाँ पे क्रेडिटर्स दिए हुए हैं, क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स कितने हैं, 14,900 और यहाँ पे क्रेडिटर्स हैं 11,600। दोस्तों क्वेश्चन हो गया खत्म। मुझे जल्दी से बताओ इस अकाउंट को, इस बैलेंस शीट को, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स को क्लोज करते हैं। यहाँ जो भी बची वो होगी कैपिटल। कौन सी कैपिटल? ओपनिंग। आओ जरा मेरे साथ टोटल करते हैं। कैलकुलेटर कहाँ गया? ये रहा कैलकुलेटर।
चलिए प्लस करते हैं बारह सौ, सोलह हजार आठ सौ, सेवेंटी फाइव हंड्रेड और ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड। ये टोटल आ रहा है forty seven thousand nine hundred. मैंने यहाँ लिखा टोटल में forty seven thousand nine hundred. Total बराबर आता है बैलेंस शीट का, उसमें से लाइबिलिटी को माइनस कर दो फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, तो जो बैलेंसिंग फिगर आया this is called opening capital. ये आ गई ओपनिंग। अब चलते हैं क्लोजिंग पर। वेरी गुड। अब यहाँ से जो आएगी उसको लिख देते हैं, यहाँ से भी कैपिटल आएगी, मगर कौन सी कैपिटल आएगी? Closing capital. आओ जरा यहाँ का टोटल करते हैं। Sixteen hundred, twenty four hundred, twenty seven thousand two hundred, eight thousand, फिर एट थाउजेंड, फिर आ गया ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड, ये आ रहा है सेवेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। मैंने यहाँ भी लिखा seventy one thousand six hundred, total tally कर रहा है, उसमें से माइनस करेंगे क्रेडिटर्स, तो फाइनली क्लोजिंग कैपिटल आ गई सिक्सटी थाउजेंड। ये देखो लॉजिकली आकांक्षा आपका डाउट था, ओपनिंग में थर्टी थ्री लगाए, क्लोजिंग में सिक्सटी हो गए। ओपनिंग में थर्टी थ्री लगाए, क्लोजिंग में सिक्सटी हो गए। अब चलते हैं एडिशनल इंफॉर्मेशन में, पढ़ो मेरे साथ। एडिशनल इंफॉर्मेशन में क्या लिखा है? लिखा है कि she withdrew five hundred per month, she withdrew five hundred per month for personal expenses. Personal expenses का मतलब होता है ड्राइंग्स। पांच सौ रुपये निकाल रहे हैं बारह महीने पर मंथ, बारह महीने, तो ये कितना हो गया? ये हो गया छह हजार। और देखते हैं, ये ड्राइंग्स हैं आपकी, पता चल गया आपको। शी सोल्ड हर इन्वेस्टमेंट, उसके पास कोई इन्वेस्टमेंट थी सोलह हजार रुपए की, उन्होंने बेचा है फाइव परसेंट प्रीमियम पर और ये सारा पैसा लगा दिया बिजनेस के अंदर। इसको हम अकाउंट्स में बोलते हैं एडिशनल कैपिटल। उनके घर में कोई पैसा रखा था इन्वेस्टमेंट, मान लेते हैं गोल्ड रखा था सोलह हजार रुपए का गोल्ड, ये घर पे रखा था उनके। She sold her investment, ये गोल्ड था, उसको पांच परसेंट प्रीमियम पे बेचा है। पांच परसेंट प्रीमियम का मतलब होता है प्रॉफिट। इसका पांच परसेंट हो गया एट हंड्रेड। और ये सारा का सारा पैसा, ये सारा का सारा पैसा उन्होंने कहाँ लगा दिया? बिजनेस के अंदर। This is called additional capital. खत्म हो गई कहानी। आओ जरा मेरे साथ साथ, ये ओपनिंग है, ये एडिशनल है, ये ड्राइंग्स हैं, ये क्लोजिंग है। लॉजिकली बात करें, आ जाओ जरा कैलकुलेटर से लॉजिकली बात करते हैं। ये सभी मैं डाउट लूंगा कशिश, डोंट वरी। ओपनिंग में थर्टी थ्री थाउजेंड है, ओपनिंग में मैं अभी बताता हूं आपको, डोंट वरी विदुषी। थर्टी थ्री ओपनिंग में था, एडिशनल कितना लगाया? सोलह हजार आठ सौ। एडिशनल लगाया सोलह हजार आठ सौ, मैंने प्लस कर दिया एडिशनल। ड्राइंग्स कर देते हैं माइनस, माइनस छह हजार। मेरे अकॉर्डिंग ये कैपिटल आनी चाहिए थी फोर्टी थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड। बेटा हमारे अकॉर्डिंग कैपिटल आनी चाहिए थी फोर्टी थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड और आ कितनी रही है? सिक्सटी थाउजेंड। इसका मतलब सर ज्यादा आ रही है, सोलह हजार दो सौ ज्यादा आ रही है, तो ये होगा हमारा प्रॉफिट। आप सब बच्चे आंसर चेक करें, चेक करो क्या प्रॉफिट सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड आ रहा है। मुझे जल्दी बताओ चैट बॉक्स के अंदर क्या हमारा प्रॉफिट, निधि का आंसर आ गया बेटा, जल्दी जल्दी बताओ क्या हमारा प्रॉफिट सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड आ रहा है, यस और नो। अब मैं कुछ बातें आपको बता देता हूं, फिर आपके डाउट्स लेते हैं। पहली बात सर, ये एट हंड्रेड कैसे निकाला? उन्होंने कहा था सोलह हजार की इन्वेस्टमेंट पांच परसेंट प्रीमियम पर है। पांच परसेंट आप निकाल के देखो, सोलह हजार का पांच परसेंट, तो सोलह हजार का पांच परसेंट आएगा आठ सौ रुपए। इतने प्रॉफिट पे बेचा और जो भी पैसा आया गोल्ड बेच के, जो भी पैसा आया वो सारा कहाँ लगा दिया? बिजनेस में। This is called additional capital. चलिए पहले हम अनम्यूट करते हैं आप सबको डाउट्स के लिए।